नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप सभी लोगों का मेरे YouTube channel पर स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक प्लीज़ अवश्य करिए। आज हम बात करते हैं Three Phase लोको में जब F0104P1 ये मैसेज होता है catenary voltage out of limit. जब ये मैसेज हमारे Three Phase लोको में आता है उस समय हमारा, चूँकि ये प्रायोरिटी वन का फॉल्ट है, आपको ये पता है ये सब सिस्टम जीरो वन के चौथे नंबर का फॉल्ट है और प्रायोरिटी वन का फॉल्ट है। जब प्रायोरिटी वन का फॉल्ट आएगा तो एल एस एफ आई का लैम्प ब्लिंक करेगा और बी पी एफ ए भी ग्लो करेगा और साथ ही साथ एल एस डी जे भी ग्लो करेगा, क्योंकि प्रायोरिटी वन का फॉल्ट आता है तो ये सभी क्रियाएं होती हैं। अब इस फॉल्ट के आने पे सबसे पहले हम क्या करेंगे कि थ्रॉटल को जीरो पर करेंगे और बी पी एफ ए द्वारा फॉल्ट को हम क्या कर लेंगे, एक्नॉलेज कर लेंगे। ठीक है, एक्नॉलेज करने के बाद अब हम you metre पर ध्यान देंगे कि you metre क्या शो कर रहा है। अगर you metre साढ़े सत्रह के वी और साढ़े उनतीस के वी के बाहर है, यानी या तो साढ़े सत्रह से कम है या साढ़े उनतीस से ज़्यादा है, तो आपको क्या करना करना पड़ेगा, तो आप टीपीसी को इन्फॉर्म कर दीजिए और वेट करिए। ठीक है, ये जो कैटनरी आउट ऑफ वोल्टेज है इसकी जो लिमिट होती है साढ़े सत्रह से साढ़े उनतीस के बीच होती है। अगर इससे कम या ज़्यादा रहेगा तो ये फॉल्ट मैसेज आपको मिलेगा। तो you metre देखा, अगर इससे कम या ज़्यादा है तो हम टीपीसी को बता दिए। दूसरा कंडीशन क्या हो सकता है कि you metre जो आपका है वो जीरो शो कर रहा हो। अब you metre अगर जीरो शो कर रहा है तब आप क्या करेंगे, ध्यान दीजिए इस चीज़ को। सबसे पहले आप क्या करें कि पेंटो का ओ एच ई से स्पर्श होना देखिए कि ओ एच ई से स्पर्श किया है कि नहीं किया है, और नीचे उतर कर, लोको से नीचे उतर कर लोको की छत पर कोई भी खराबी, कोई भी एबनॉर्मेलिटी को आप चेक करिए। जैसे मान लिया कोई गीला कपड़ा, गीली लकड़ी, कुछ इस टाइप का पड़ा हो या कोई फॉरेन मटेरियल पड़ा हो तो वो देखेंगे, ठीक है। और पेंटो का ओएचई से स्पर्श होना देखेंगे। अगर पेंटो का ओएचई से स्पर्श नहीं हो रहा है तो क्या किया जाएगा, तुरंत दूसरा पेंटो उठा दिया जाएगा। इसीलिए ओएचई नीचे नहीं आ, आ पा रहा है क्योंकि पेंटो ही स्पर्श नहीं किया। दूसरा, अगर कोई खराबी है तो हम टीपीसी को सूचित कर देंगे, ठीक है, क्योंकि अगर कोई खराबी होगा ओएचई अपने आप ट्रिप कर जाती है, उसमें वहाँ पे सर्किट ब्रेकर वगैरह लगे हुए हैं, वो ट्रिप कर जाएगी, तो हम टीपीसी को सूचित कर देंगे। मान लिया ओएचई से स्पर्श कर रहा है और कोई भी खराबी नहीं है, ये दोनों नहीं है, तब हम क्या करेंगे, पेंटो की आर्किंग चेक करेंगे। अब पेंटो की आर्किंग कैसे चेक होती है आपको पता है। पेंटो हम पहले डाउन करेंगे, फिर ऊपर दोबारा उसको रेज करके देखेंगे। जब ओएचई से टच करेगा तो वहाँ पे चैटरिंग होगा। अगर चैटरिंग नहीं है, चैट आर्किंग नहीं है, तो यानी no tension हो गया है, तो no tension की कार्रवाई की जाएगी, जैसा कि हमने पिछले वीडियो में उसका डिटेल बना रखा है, वीडियो देख लीजिए आप लोग। और अगर पेंटो के आर्किंग हमने चेक किया और आर्किंग है, तब अगर आर्किंग है तो अब इसमें क्या काम किया जाएगा, अब इसमें पहला काम किया जाएगा कि जो पीटी फ्यूज है, ठीक है, ये कहाँ लगा है, एस बी वन पैनल में, इस पीटी फ्यूज को हमको चेंज करना पड़ेगा। और पीटी फ्यूज जब भी चेंज करेंगे तो पेंटो लोअर करके करना है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, पेंटो लोअर करके हम पीटी फ्यूज चेंज कर देंगे। अब मान लिया पेंटो लोअर करके पीटी फ्यूज चेंज किया, ठीक है, उसके बाद भी यू मीटर को हमने देखा उसमें जीरो ही शो कर रहा है, तो हो सकता है हमको अपनी आंखों से सब कुछ सही दिख रहा हो, लेकिन पेंटो वन से जो रूफ बार आया है उसमें कहीं कट वगैरह हो, तो हम क्या करेंगे, पीएसएस से यानी पेंटो सेलेक्टर स्विच जो पचासी नंबर का होता है, इससे क्या करेंगे, पीएसएस से दूसरा पेंटो सेलेक्ट करके दूसरा पेंटो उठा के चेक कर लेंगे, ठीक है, दूसरा पेंटो से चेक करेंगे, ठीक, उससे भी नहीं मान लिया हो रहा है तो एक बार हम क्या करेंगे, सी को ऑफ और दोबारा ऑन करके चेक कर लिया जाएगा। इससे भी नहीं हुआ तो फिर हम एक बार कैब चेंज करके देख लेंगे, और उससे भी नहीं हुआ तो हम लास्ट में टीपीसी को इन्फॉर्म कर देंगे। तो ये कब हुआ ये trouble shooting, जब U meter 0 शो कर रहा था। तीसरा कंडीशन आया कि साढ़े सत्रह के वी से साढ़े उनतीस के वी के बीच आपका यू मीटर शो कर रहा है, और वीसीबी भी आपकी ट्रिप नहीं हुई है, एक ये कंडीशन आ गया। अब इस कंडीशन में क्या किया जाएगा, इसमें जो आपका यू मीटर है ये शो कर रहा है कितना, साढ़े सत्रह से साढ़े उनतीस के बीच, और वीसीबी भी ट्रिप नहीं है। ठीक है, कि पहले में आपने क्या किया था, थ्रॉटल जीरो बीपीएफ एक्नॉलेज किया ही था, फिर दूसरा ये देखा कि अगर यू मीटर रेंज से कम या ज़्यादा है तो टीपीसी को इन्फॉर्म कर दिया, अगर U meter ज़ीरो शो कर रहा है तो ये सारी चीज़ें देख लिया। अब अगला कंडीशन होता है कि हमारा यू मीटर रेंज में है और वीसीबी ट्रिप नहीं किया हुआ है, तब तब हम क्या करेंगे, डीडीएस पर बैकग्राउंड मैसेज देखेंगे, बैकग्राउंड मैसेज चेक करेंगे। ठीक, और बैकग्राउंड मैसेज पर अगर एस एल जी वन या एफ एल जी वन से संबंधित मैसेज है तो एस आर वन को आइसोलेट करेंगे। ठीक, अब एस आर वन कैसे आइसोलेट होगा, एम सी बी द्वारा, एक सौ सत्ताईस पॉइंट वन बाई वन एंड एक सौ सत्ताईस पॉइंट इलेवन बाई वन, ये दोनों कहाँ लगे हैं, एस बी वन में। और एस बी वन के एम सी बी को कैसे ऑफ किया जाता है, कैसे ट्रिप किया जाएगा, सी ऑफ करके। अगर बैकग्राउंड मैसेज एस एल जी टू या एफ एल जी टू का है तो फिर एस आर टू को हमको आइसोलेट करना पड़ेगा। उसका स्विच होता है वन बाई टू एंड एक सौ सत्ताईस पॉइंट इलेवन बाई टू, ये कहाँ लगा है, एस बी टू में। इसको ट्रिप करेंगे। ये ट्रिप कराने के बाद हम पेंटो रेज करेंगे और सब कुछ सही है तो हम एक बोगी से काम करेंगे। और इसके बाद भी नहीं होता है तो चूँकि सी ऑफ ऑन कर ही चुके हैं, ठीक है, और हमारा वोल्टेज शो कर रहा है, इसलिए पेंटो सेलेक्टर स्विच से भी कोई मतलब नहीं रह गया। एक बार हम कैब चेंज करके कोशिश कर लेते हैं, हो सकता है हो जाए, ठीक है, और उससे भी नहीं होता है तो हमारा लास्ट ऑप्शन वही है, टीपीसी को इन्फॉर्म कर देंगे। ठीक है, तो इस तरह अगर catenary voltage out of limit का ट्रबल आपको मिल रहा है तो इन सीरियल वाइज आप उसकी trouble shooting करेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपने इसको अच्छे से समझ लिया है। लाइन पे ये आपके बहुत ही काम आने वाली trouble shooting है। Thank you.